Hello दोस्तों, आज मैं आपके लिए व्रत स्पेशल Recipe लेके आई हूँ। जी हाँ, मात्र 10 मिनट में ये बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा व्रत में। साबूदाना अक्सर हम लोग भिगोना भूल जाते हैं, तो साबूदाने से इस Recipe को बनाना तो बनता है ना। बिना भिगोए इस साबूदाने को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही क्रंची बनती है और बहुत ही डिलीशियस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस Recipe को। आप देख सकते हैं ये कितनी क्रंची और कुरकुरी है। इसके लिए हमने लिया है हाफ कप साबूदाना। तो ये मीडियम साइज़ का साबूदाना है, आप इसे लें और देख सकते हैं साबूदाने जो होते हैं इस तरह से दिखते हैं। बहुत लोग बोलते हैं साबूदाने कैसे दिखते हैं। क्या होता है ना कि अलग अलग स्टेट में साबूदाने को अलग अलग नामों से जाना जाता है, तो इसलिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ। बस इसकी क्वांटिटी आपको हाफ कप लेनी है, कोई भी मेज़रमेंट करे एक कप से करे। तो इसे लेके हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेते हैं और इसे ग्राइंड करेंगे। जब भी आप ग्राइंड करें ना तो पल्स में ग्राइंड करें। इससे क्या होती है ना, मिक्सर ग्राइंडर आपकी ख़राब भी नहीं होती और अच्छे से ग्राइंड भी हो जाती है। तो इसे हमें ग्राइंड पहले कर लेते हैं, बिल्कुल बारीक पीस लें। और ये देखिए हमने यहाँ पे इसे ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल पाउडर के फॉर्म में ये पीस कर नहीं तैयार होती है। तो इस तरह का टेक्सचर आता है, हल्का सा दरदरापन यहाँ पे रहता है, बिल्कुल जिस तरह से आप चावल अब कभी कभी ग्राइंड करते हो ना, तो किस तरह से हल्के से दरदरापन रहते ही हैं। अगर आप इसे छान कर लोगे तो पाउडर अलग हो जाएंगे और दरदरापन अलग, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको डायरेक्ट लेना है। साथ में यहाँ हमने एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू लेना है, इसे हमने कद्दूकस कर लेना है। बड़े साइज़ का ले, नहीं तो दो मीडियम साइज़ के आलू यहाँ पे ले सकते हैं। तो आपको मैश करके नहीं लेना है, कद्दूकस करके लेना है। इक्वली इसमें अच्छे से मिक्स हो जाते हैं कद्दूकस किए हुए। साथ में यहाँ पे हरी मिर्च ले लेते हैं, जो व्रत में आप खाते हैं वो सभी चीज़ इसमें आप डाल सकते हैं। साथ में नींबू का रस भी डाल देते हैं, बहुत ही चटपटा टेस्ट इससे आएगा। बहुत लोग बोलते हैं कि हम हरी मिर्च नहीं खाते हैं। मैंने बहुत सारी Vrat recipe डाली है दोस्तों, तो बहुत लोग के कमेंट्स हैं कि हम इसमें हरी मिर्ची नहीं खाते हैं, तो काली मिर्ची आप यहाँ पे डाल सकते हैं। साथ में यहाँ पे हमने मूंगफली ली है, इसे रोस्ट कर लिया है तवे पे और इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करने के बाद इसमें हम इसे डाल देते हैं। तो लगभग 2 चम्मच इसमें हम मूंगफली का पाउडर ऐड कर देते हैं। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसे ज़रूर डालें। बहुत ही प्रोटीन रिच हमारा ये कटलेट बनकर तैयार होगा।
साथ में इसमें आधी छोटी चम्मच यहाँ पे जीरा ले लेते हैं और साथ में यहाँ पे हम डाल देते हैं कुटी हुई काली मिर्च। तो तीखे अनुसार इसमें सभी आप डालें काली मिर्च। और इसमें हम डाल देते हैं नमक। नमक इसमें दोस्तों कम ही लगता है। जब भी आप व्रत में नमक यूज़ करें तो थोड़े से कम क्वांटिटी में डालें। तो यहाँ पे आप सेंधा नमक यूज़ करें व्रत के लिए। और इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करते हैं। तो अभी इसमें हमें कोई भी पानी ऐड नहीं करना है, बस आलू के मॉइस्चर से ये अच्छी तरह से यहाँ पे डो बन के तैयार हो जाता है। तो पहले अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद देखेंगे अगर पानी की ज़रूरत पड़ी तो इसमें हम पानी भी ऐड करेंगे। अब ये देखिए अच्छे से इसका डो हमारा बन गया है, लेकिन ये थोड़े से ड्राई लग रहे हैं। अगर आप इस तरह से बांध कर देखोगे तो ये बन तो जा रहे हैं, लेकिन कटलेट के फॉर्म में इस तरह से दबा के देखेंगे तो हल्के से फट जा रहे हैं। तो क्या करना है आपको, एक छोटी चम्मच इसमें हम पानी ऐड कर देते हैं, कुछ बूंदे, और इसे फिर से हमें मिक्स करना है। तो देखिए थोड़े से हम पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा डाल देंगे तो फिर वो गीला हो जाएगा, तो इस बात का खास ख्याल रखना है आपको। थोड़ा ही पानी हमने ऐड किया और ये अच्छी तरह से हमारे एक डो के फॉर्म में यहाँ पे ये तैयार हो गया, अच्छे से ये बंध रहा है। अब दूसरी तरफ हमने यहाँ पर एक स्टील की प्लेट ली है और उसमें कुछ बूंदें घी के डाल देते हैं और घी से इसे अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। और जो हमने डो तैयार किया था ना, उसे इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरह से यहाँ पे फैला देते हैं। इक्वली अच्छे से फैलाएं। मैं इसे कुछ अलग शेप देना चाहती हूँ। इसे अगर आप कटलेट के फॉर्म में देना चाहते हैं तो आप इसे गोल गोल शेप देके इसे फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने एक चिकनी कटोरी ली है छोटी सी और उसे इस तरह से चिकना करके इसे फ्लैट कर ले रही हूँ एक साथ। ये देखिए फ्लैट हो गई हैं। अब इसे हम 5 मिनट के लिए फ्रिज में रख देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो देखिए बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे फ्लैट हो गए हैं हमारे मिक्सचर। 5 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, नहीं तो आप इसे डायरेक्ट यहाँ पे कट कर सकते हैं। तो मैंने 5 मिनट के लिए फ्रिज में रखा है। उसे बाहर निकाल लेते हैं और इसे हम मनपसंद शेप में इसे कट कर लेंगे। कभी-कभी दोस्तों लोग बोलते हैं कि आपकी वीडियो 10 मिनट की है और आप बोलते हैं कि 5 मिनट में बनती है। मैं आपको सारी स्टेप जो होते हैं ना, सारे स्टेप एकदम बारीकी से समझाती हूँ, धीरे धीरे समझाती हूँ ताकि आपकी भी Recipe उसी तरह से बने।
तो देखिए कितनी क्विक बनती है। अगर आप इस चीज़ को शूट करेंगे तो बहुत ही समय लगता है, लेकिन अगर आप बनाने जाओगे किचन में तो ये फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए कितनी आसानी से यहाँ पे निकल गए हैं। मैंने घी से जो ग्रीस किया था आसानी से यहाँ पे निकल गए हैं। तो इस तरह से चौकोर का शेप दिया है, तो मैं इसे ट्रायंगल का शेप दे दे रही हूँ, नहीं तो आप छोटे छोटे स्क्वायर शेप में भी इसे निकाल सकते हैं, नहीं तो अगर कुकी कटर है तो उसे गोल का शेप भी दे सकते हैं। तो देखिए कितनी आसानी से यहाँ पे निकल गए हैं। बीच से कट कर लेंगे और इसे ट्रायंगल का शेप दे देंगे हम। चलिए इसे अब हम फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। तो तेल इसके लिए हमें गर्म चाहिए, ठंडा तेल नहीं चाहिए बिल्कुल भी। इसे आप अच्छे से हाई फ्लेम पे, हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसे आप फ्राई कर लेंगे। ये बिल्कुल भी तेल में बिखरते नहीं हैं। अगर आपको लग रहा है कि साबूदाना इसमें हमने कच्चा डाला है तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल भी तेल में बिखरते नहीं हैं और बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई होके निकल जाते हैं। और देखिए कितनी जल्दी ये फ्राई हो जाते हैं, समय नहीं लगता है इसमें। और देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है। इसे आप ज़्यादा गोल्डन ब्राउन ना करें दोस्तों, ये ख़ास टिप है। तो बस इसे इसी हल्के कलर में इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बनती है और बहुत देर तक क्रिस्पी बनी रहती है। अगर आप सोच रहे हैं कि इसे हम फ्राई करके रख देते हैं तो ये बहुत देर तक क्रिस्पी, कम से कम 1 से 2 घंटे तक बिल्कुल वैसे ही कुरकुरी बनी रहती है। देख सकते हैं कितनी स्वादिष्ट लग रही है और बहुत ही जायकेदार है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, व्रत में सभी को पसंद आएंगे। आप इसके साथ हरी चटनी सर्व करें, नहीं तो दही वाली रायते भी सर्व कर सकते हैं। हेल्दी भी और टेस्टी भी। कभी कभी बच्चे भी जिद करते हैं स्नैक्स खाने के लिए, तो आप इस तरह से हेल्दी और टेस्टी स्नैक्स आप बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। साबूदाने के उन्हें पते भी नहीं चलेंगे और उनकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। बच्चे हमेशा फ्रेंच फ्राइज़ की जिद करते हैं, तो आप इस तरह से साबूदाने के कटलेट बना कर दें, उन्हें बहुत पसंद आएंगे। तो मैंने इसे फ़िलहाल टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। अगर आप व्रत के लिए यूज़ कर रहे हैं तो इसके साथ चटनी यूज़ करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में एक नई Recipe के साथ। Thank you.